चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की ओर। क्या कह रहा है कि Mister Pratima took health insurance policy for her family and paid 900 as SGST। तो मान लेते हैं कि क्या होगा, कॉस्ट प्राइस एक्स होगा, इस पे उसे क्या लगा है, 9% का जीएसटी लगा होगा, क्योंकि हम जानते हैं कि ये दो पार्ट में बढ़ जाता है, 9% एंड 9% में, ठीक है, क्योंकि ये क्या दिया हुआ है, sgst दिया हुआ है, तो दूसरा भी क्या होगा, cgst के बराबर होगा। 9% का वैल्यू आपको दिया हुआ है, किसका, एक्स का। क्या दे रहा है कि जीएसटी का अमाउंट दिया हुआ है, तो जीएसटी का अमाउंट दिया होगा तो किस पे दिया होगा, और वो भी sgst का अमाउंट दिया हुआ है, तो एक्स पे कितना, 9% का, ठीक है। तो 9% ऑफ एक्स निकालेंगे, जिसका वैल्यू आपको दिया हुआ है, ये जीएसटी है, ये क्या है, जीएसटी है, और ये किस पे लग रहा होगा, इस प्राइस पे लग रहा होगा, कितना परसेंट, 9%, क्योंकि ये दो पार्ट में बढ़ जाता है। तो इस तरीके से अगर हम अब अलजेब्रा है, एक्स का वैल्यू कैलकुलेट कर लें तो 900, ये अब बच जाता है अलजेब्रा का पार्ट, तो आप लीजिए 9 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना हो जाएगा, 100 टाइम। तो क्या फाइंड करना है, find the total annual premium. तो टोटल प्राइस किसका, एक्स का वैल्यू, टोटल प्रीमियम जो है किसका है, ये एक्स जो हम माने हैं, टोटल प्रीमियम कितना हो जाएगा, 100 इंटू 100, फोर जीरो, टेन थाउजेंड रुपीज़। इस तरीके से हमारा क्वेश्चन नंबर 11 भी सॉल्व होता है। लग रहा है ना छोटा आसान, तो इससे पहले जो भी आपको लेंदी कैलकुलेशन लग रहे थे ये आसान वाले हैं, ठीक है, इसे आप कैलकुलेट कर सकते हैं, बहुत आसान। बस क्वेश्चन को समझना होगा कि ये जीएसटी का वैल्यू जो है अमाउंट दिया हुआ है 900, और किस पे देता है, जीएसटी हमारा अलग-अलग लगता है, कब, <clears throat> जब हमारा सेम स्टेट में हो, इंटर स्टेट में हो तो। तो हमारे लिए इंटर स्टेट के लिए जो वैल्यू है वो क्या है, 9% है, 9%, 9% का हमारे पास क्या था, वैल्यू दिया हुआ था। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बढ़ते हैं अगली क्वेश्चन की ओर। 12 number, Mister Malik went on a tour to Goa. He took a room in a hotel for 2 days at the rate of 500, 1000 per day for the bed. How much GST at the rate of? अच्छा, इस क्वेश्चन में कुछ पार्ट मिसिंग है, ठीक है। क्या कह रहा है, मिसिंग क्या पार्ट है मैं आपको बता दूं। Mister Malik went on a tour to Goa, he took a room in a hotel for 2 days at the rate of 5000 rupees, ठीक है। और He was charged because he has to visit a friend और one friend was visiting him and he need an extra bed, and इस एक्स्ट्रा बेड का जो रेट था इसके पास कितना का था, आप 1000 पर डे के हिसाब से था। तो सबसे पहले तो मलिक साहब गए होटल, ठीक है, मलिक साहब अगर होटल गए हैं और दो दिन के लिए इनको रुकना पड़ा है, कितने दिन के लिए, क्वेश्चन में दिया हुआ है टू डेज के लिए, और वन डे का कितना है, फाइव थाउजेंड रुपीज़ है। तो ऑब्वियसली मलिक जो होटल लिए हैं वो ऑब्वियसली कितना होगा, five thousand into two, that will be how much, ten thousand rupees. ठीक, अब इन्हें जो है क्वेश्चन में आप करेक्ट कर लेंगे, फिर से मैं कह रहा हूँ कि one thousand rupees per day he was charge for an extra bed because he has to pay for his friend who was visiting him. ठीक है, तो वन थाउजेंड रुपीज़ पर डे वो अपने दोस्त के लिए देता है, वो कितना हो जाता होगा, for his friend, for his friend आप लिखेंगे ताकि आपको बाद में कैलकुलेशंस या जब भी आप वापस देखें तो सही लगे। That is one thousand rupees per bed, तो एक बेड ये एक्स्ट्रा मांगता है और दो दिन के लिए दोस्त भी रहता है, तो टोटल कितना हो जाएगा, टू थाउजेंड रुपीज़। तो बिल जो जनरेट होगा मिस्टर मलिक के लिए, जो वो अपने दोस्त के लिए भी देगा और अपने लिए भी देगा, जो हो जाएगा ten thousand plus two thousand rupees billing amount और बिल अमाउंट एक्सक्लूडिंग जीएसटी कितना हो जाएगा, ten thousand rupees plus thousand rupees, that will give twelve thousand rupees. ठीक है, रुपीज़ इसलिए इंडिया में है मलिक साहब, तो क्या होगा कि इसे ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ देना होगा। अब इसमें उसे ट्वेंटी एट परसेंट का चार्ज लग रहा है, जो कि क्या है, जीएसटी रेट है। ठीक, तो ट्वेंटी एट परसेंट का हम निकाल लेते हैं जीएसटी अमाउंट, एएमटी से अमाउंट रिप्रेजेंट कर दे रहे हैं हम, कितना हो जाएगा, twenty eight percent of fees, zero से जीरो कैंसिल आउट, से zero cancel out, twelve into twenty eight. देखिए फिर से आसान कैलकुलेशन आप अपने तरीके से कर सकते हैं। थर्टी माइनस टू हम लिख सकते हैं ट्वेंटी एट को, और हमारे पास कितना है, ट्वेल्व है, एक जीरो बचा हुआ है, बस वो याद रखना है आपको। ये अगर भूलेंगे तो सारा वैल्यू क्या हो जाएगा, टेंस वाला थाउजेंड वाला हंड्रेड में आ जाएगा और हंड्रेड वाला टेंस में आ जाएगा। तो आप ये जीरो ना भूले कैलकुलेशन के टाइम।
थ्री सिक्सटी, क्योंकि ट्वेल्व थ्री जा thirty six plus one zero, minus कितना करना है, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, ठीक है, six five two three and three, three three six जो है कितना आएगा, और इस पर एक वैल्यू क्या है हमारा ये लग रहा है थर्टी थ्री सिक्सटी, ठीक है, तो थर्टी थ्री सिक्सटी हमारा क्या हो जाएगा, वैल्यू हो जाएगा। जीएसटी का खाली जीएसटी कितना इनको देना पड़ेगा, three thousand three hundred sixty rupees. तो देख सकते हैं आप होटल में रहना कितना मुश्किल है, बारह हज़ार का तो होटल का चार्ज है प्लस तीन हज़ार तीन सौ साठ रुपीज़, ठीक है, सिक्सटी रुपीज़ क्या है हमारा जीएसटी का चार्ज है। तो इस तरीके से मलिक साहब का पॉकेट होगा खाली और उन्हें देना होगा total bill, total bill including GST that will be twelve thousand plus how much, three thousand three hundred sixty. तो बिल था बारह हज़ार का, देना पड़ रहा है पंद्रह हज़ार तीन सौ साठ। ठीक साहब मीटिंग करके जाएंगे घर, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन का सॉल्यूशन है, आप इसे स्क्रीनशॉट चाहे तो ले सकते हैं, ठीक। चले अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है Ashraf went to see a movie. अच्छी बात है, कौन सी मूवी आई है हाल फिलहाल में, कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं, ठीक है। मुझे भी देखना है, संडे आ रहा है, बस संडे को एक दिन समय मिल पाता है क्योंकि मैं हाजिर होता हूं आप लोगों के लिए, ठीक है। तो क्वेश्चन कह रहा है Ashraf went to see a movie, he went to purchase, he wants to purchase a movie ticket for eighty rupees as the ticket for eighty rupees was not available. अच्छा, ब्लैक हो रहा है टिकट, एटी रुपीज़ वाला ख़त्म हो गया है, ठीक है, तो महंगा में देखना पड़ेगा। He purchase a ticket for rupees one twenty rupees of upper class. अच्छी बात है। हाउ मच एक्स्ट्रा जीएसटी, तो मतलब जीएसटी कितना एक्स्ट्रा लगा है ये आपको निकालना है। GST for a ticket below hundred rupee is eighteen percent and GST for a ticket above hundred rupees is twenty eight percent, ठीक है। अगर सौ रुपये का टिकट से नीचे होता तो उन्हें एटीन परसेंट जीएसटी देना होता, लेकिन चूंकि टिकट कितने का है, वन हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ का है, तो आपको जीएसटी कितना देना होगा, ट्वेंटी एट परसेंट अब देना होगा। तो देख लीजिए अशरफ भाई, वो भी देखना कितना महंगा पड़ रहा है, ठीक है। <clears throat> हम कैलकुलेट कर सकते हैं, तो क्योंकि डिफरेंस इन जीएसटी निकालना है तो हम एटी रुपीज़ पे कितना जीएसटी लग रहा होगा, कितने परसेंट से, एटीन परसेंट से, वो निकाल लें, और या हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़ पे ट्वेंटी एट परसेंट निकाल लें, और दोनों का डिफरेंस ऑफ जीएसटी निकाल देंगे तो मेरा आंसर निकल जाएगा, ठीक।
अशरफ के लिए जीएसटी फॉर एटी रुपीज़, एटी रुपीज़ के लिए कितना परसेंट होगा? Eighteen percent. Eighteen percent of how much? अगर टिकट होता अस्सी रुपये वाला तो कैलकुलेट करेंगे, एटीन एट जा one four four zero by how much, hundred. एक जीरो से एक जीरो कैंसिल आउट अगर हो जाता है ये कितना हो जाएगा? फोर्टीन पॉइंट फोर रुपीज़ का जीएसटी इनको लग रहा होगा। आसान है, ठीक है। अगली बार चूंकि इसको टिकट मिल नहीं पाता है अस्सी रुपीज़ का, ब्लैक हो रहा है टिकट, वो भी ऑब्वियसली सुपर हिट होगी, ठीक है। तो क्या है कि हमें अब ट्वेंटी एट परसेंट देना होगा और वो भी किस पे? हंड्रेड ट्वेंटी एट रुपीज़ पे, हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़। तो जीएसटी का charge for how much? One hundred twenty rupees, that will be, और परसेंटेज भी बढ़ गया है क्योंकि आप अपर क्लास में मूवी देखने वाले हैं। तो अगर इसे हम कैलकुलेट करें कितना पे, हंड्रेड ट्वेंटी रुपीज़, वैल्यू गलत नहीं हो, ठीक है। ये हमारा आएगा कितना, ट्वेंटी एट इंटू ट्वेल्व बाई कितना, ट्वेंटी एट पर ट्वेंटी एट बाई टेन इंटू ट्वेल्व का जो वैल्यू आता है वो आता है थर्टी थ्री पॉइंट सिक्स। तो डिफरेंस इन जीएसटी पूछ रहा है, तो ये हमारा पहला, पहला जीएसटी और ये हमारा दूसरा जीएसटी है, दोनों का डिफरेंस निकाल लेंगे, वो हमारा आंसर हो जाएगा। Difference in GST that will give you thirty three point six minus how much, fourteen point four, ठीक है। सिक्स में से फोर गया, point two, thirteen nine one one two, nineteen point two rupees का जो है हमें क्या होगा, जीएसटी मलिक साहब को, कौन है, अशरफ साहब को, सॉरी मलिक साहब होटल गए थे, अशरफ साहब मूवी देखने गए हैं। तो इस तरीके से हमें डिफरेंस इन जीएसटी जो देना होगा वो नाइनटीन पॉइंट टू रुपीज़ का एक्स्ट्रा जीएसटी अशरफ भाई को पे करना पड़ेगा। ये हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टीन है और आज का सबसे last question but not the least one, we are going to calculate it. आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये हमारा first GST, second GST, difference in GST, ठीक है। क्वेश्चन छोटा सा है लेकिन कैलकुलेशन है। देखिए क्या कह रहा है, और shopkeeper seller an AC to mister Alka, sorry Mrs Alka for thirty one thousand two hundred including GST at the rate of twenty eight percent. If the shopkeeper and Mrs Alka both are from the same city, find the Find for the shopkeeper total amount of GST, ये अलग अलग चार वैल्यूज़ निकालने हैं। तो इस क्वेश्चन को पढ़ने के बाद हमें ये लग रहा है कि मान लेते हैं कि शॉपकीपर जो बेचा होगा वो एक्स प्राइस पे बेचा होगा और इंक्लूडिंग जीएसटी हमारा कितना है, thirty one thousand two hundred rupees है, ठीक है। और जीएसटी का रेट कितना है, ट्वेंटी एट परसेंट। तो एक शॉपकीपर द सेलिंग प्राइस निकाल लेते हैं, let the selling price be, हाँ। और इंक्लूडिंग जीएसटी चूंकि दिया हुआ है तो ऑब्वियसली आपको क्या निकालना होगा, सेलिंग प्राइस इंक्लूडिंग जीएसटी जो कि दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है, सेलिंग प्राइस इंक्लूडिंग जीएसटी। तो हम निकाल सकते हैं सेलिंग प्राइस इंक्लूडिंग जीएसटी। कैसे, हम जानते हैं ये हमारा जो है एक्स क्या है, सेलिंग प्राइस है, मतलब या तो कहें तो मार्क प्राइस है, बेहतर आप कहें मार्क प्राइस है, ठीक है। आप हम मार्क प्राइस ले लेते हैं जो कि मार्क प्राइस पे बेचा गया होगा, क्यों डिस्काउंट नहीं है तो हमारा क्या निकलेगा, सेलिंग प्राइस निकलेगा। सेलिंग प्राइस कैसे निकलेगा, तो ये जो मार्क प्राइस है प्लस इस पे कितना का ट्वेंटी एट परसेंट का क्या लग रहा होगा, किसका, एक्स का मार्क प्राइस पे, जो कि वैल्यू हमें दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है, three one two double zero. इससे हमारा मार्क प्राइस निकल के आ जाएगा। सबसे पहले हम मार्क प्राइस निकालें, वैल्यू डायरेक्ट कर सकते हैं आप, क्लास 10th के स्टूडेंट, वन हंड्रेड ट्वेंटी एट x हो जाए, ठीक है। That will be equal to how much, दिख जा रहा है थ्री वन डबल जीरो, ठीक है। कैलकुलेट करेंगे कितना होगा एक्स के लिए, three one two double zero, obviously ये हंड्रेड ऊपर गया तो मल्टीप्लाई में ये कितना वन टू एट। इसे आप जब कैलकुलेट करेंगे तो इससे आपका आएगा क्या, मार्क प्राइस निकल के आएगा। कैलकुलेट करना शुरू करें, ठीक है। कट करते हैं, यहाँ रफ थोड़ा छोटा हो जाएगा, रफ हम यहाँ करते हैं।
ये भी आप लोगों को सिखाना पड़ता है। हम देखे हैं कई बार क्लास 10th के स्टूडेंट को, they don't know how to calculate it, ठीक है। इसीलिए हमने हर क्वेश्चन को यहीं पे कैलकुलेट किया है ताकि आपका कैलकुलेशंस देख सके कि किस तरीके से हम स्टेप लेते हैं, ताकि देखने के बाद पता चल जाता है कि हम क्या कर सकते हैं, ठीक है। इसमें कुछ खास नहीं कर सकते, कैलकुलेट करते हैं। टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू फोर जा एट, टू वन जा टू फाइव जा टू सिक्स जा डबल जीरो, ठीक है। टू से टू थ्री जा टू टू जा, टू से सेवन जा फोर्टीन, टू एट जा सिक्सटीन, जीरो जीरो, अगेन टू से सिक्सटीन, फोर से फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर से ट्वेंटी फाइव टाइम। अब फोर से ये कट जाएगा, कितना वन नहीं है, आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। फोर था, कट किए हम फोर से डायरेक्ट नाइन फोर नाइन सिक्स जा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स गया तो थ्री, थर्टी, थर्टी अगेन सेवन जा ट्वेंटी एट, कैरी गया टू, फोर से फोर फाइव जा ट्वेंटी, आ गया nine seven five to nine hundred seventy five into कितना है ट्वेंटी फाइव। इसका जो वैल्यू आता है हमारा two four three seven five, two four three seven five के बराबर आता है। तो हमारे पास x का जो वैल्यू है एमआरपी निकल गया, कितना निकल गया two four three seven five. अब इसमें अलग-अलग पार्ट्स हैं, इसे निकालने हैं। ये हमारा तो क्या निकल गया, पहले मार्क प्राइस। अगला calculation total amount of GST. तो अभी हमारा क्या निकला था, ये, ये प्राइस निकला है और a shopkeeper sales and AC to mister Alka including GST. तो इसमें जीएसटी ऐड है, इसमें नहीं है। अगर हम डिफरेंस निकाल देंगे तो हमारा क्या निकल जाएगा, अमाउंट ऑफ जीएसटी निकल जाएगा। क्या निकालना है, पहला ए वैल्यू आएगा how much, three one two double zero minus four three seven five, that will give you six eight two five.
ये हमारा क्या निकल के आया, total amount of GST. Taxable value of AC यही हो जाएगा आपका टैक्सेबल वैल्यू बी कि जिस पे टैक्स आपको लग रहा हो, जो कि कितना हो जाएगा 24375। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट है amount of C G S T and S G S T. तो देखिए हमारे पास जीएसटी का अगर वैल्यू आ गया है तो इसे अगर हम दो पार्ट में डिवाइड कर दें तो क्या हमें cgst और sgst नहीं निकल जाएगा? निकल जाएगा। तो हमारे पास ए का जो वैल्यू है टोटल अमाउंट ऑफ जीएसटी, उसे आप हाफ कर दीजिए। ठीक है, ये सी वाला पार्ट है, सी का क्या हो जाएगा अमाउंट ऑफ cgst, तो ऑब्वियसली cgst कितना हो जाएगा six eight two five by two, two three जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू वन जा टू, टू टू जा फोर पॉइंट फाइव। तो सी का जो वैल्यू है वो हमारा किसका है, cgst का है, that is three four one two point five. Similarly sgst का भी वैल्यू क्या हो जाएगा डी वाले पार्ट के लिए same three four one two point five, क्योंकि दोनों सेम होता है। हम वैल्यू यहाँ लिख दे रहे हैं आपको समझने के लिए ताकि आसान होगा। टोटल अमाउंट ऑफ जीएसटी निकालना था पहला, that is six thousand eight hundred twenty five rupees. AC के चार्ज, इसका टैक्सेबल वैल्यू, इसका एमआरपी के आसपास, ठीक है, अब exactly two four three seven five. GST three four one two point five, three four one two point five और सिमिलरली इस वाले पार्ट के लिए भी three four one two point five. This is your answer. और अगला वीडियो जल्दी ही इसी के अगले टॉपिक के लिए जो हमारा वैल्यू एडिशन है, ठीक है, और टैक्स एट सोर्स और किस तरीके से एक कस्टमर को दो बार जीएसटी पे करना पड़ रहा हो तो गवर्नमेंट ने उसके लिए भी सिस्टम रखा है कि कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो ये हम सीखेंगे अगले ही वीडियो में, जो कि इसका अगला एक्सरसाइज है, ICSE क्लास 10th के लिए सॉल्यूशन है। अगले एक्सरसाइज का बहुत जल्द हम आपके लिए लेके आ रहे हैं इसी चैनल पे ADITYA CLASSES को, तो बिल्कुल ना भूलें क्योंकि हम आपसे यही मुखावित मुखातिब हो पाते हैं, ठीक है। और इसे ना भूलते हुए हमारे वीडियो को लाइक करें और शेयर करते हुए अगले क्लास में हम मिलेंगे बहुत जल्द ही। धन्यवाद।